ugc net 2022 के इस बार होंगे तीन Exam, फ़ायदा होगा या नुकसान, चलिए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं, तो अंत तक बने रहिए। तो उससे पहले आपके लिए ज़रूरी अपडेट,
ugc net 2022 में अब आपका पहली बार में होगा नेट जेआरएफ क्वालिफाई, क्योंकि हम आपके लेके आए हैं paper 1 paper 2 ugc net के बहुत ज़बरदस्त नोट्स, जिसके बाद आपको ना तो कोई बुक पढ़नी है ना ही कोई नोट्स बनाने हैं, इससे आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। पेपर 1 का कंप्लीट कोर्स अब आप ले सकते हैं अपने व्हाट्सएप पे सिर्फ सेवन फिफ्टी रुपीज़ यानी कि साढ़े सात सौ रुपये के अंदर, जिसमें आपको पूरा detail, theory, PDF, previous question सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ही पेपर 2 की कॉस्ट है पंद्रह सौ रुपये। यहाँ पे सब्जेक्ट लिखे हैं, आपका पूरा नोट्स, प्रीवियस क्वेश्चन वगैरह सब कुछ आपको मिलेगा जो आपके Exam के लिए ज़रूरी है। जल्दी से अपने फ़ोन को उठाइए, हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करिए, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी।
तो ugc net के इस बार होंगे क्या तीन Exam, क्योंकि देखिए आप सभी को पता है कि अभी दिसंबर 2020 और जून 2021 का Exam हो चुका था, है ना। अब बारी कौन सी है? अब बारी है यहाँ पे दिसंबर 2021 की, जून 2022 की और दिसंबर 2022 की। यानी कि देखिए अभी 2022 चल रहा है, तो इस बार देखिए तीन Exam होने वाले हैं, तीन Exam पेंडिंग है। कौन से? दिसंबर 2021, जून 2022 और दिसंबर 2022। तो क्या इस बार तीन Exam होंगे? क्योंकि देखिए तीन Exam आपके रहते तो तीनों को होना ज़रूरी है, है ना। तो यूजीसी का अगर आप ऑफिशियल बुलेटिन चेक करेंगे, वहाँ पे लिखा है कि यूजीसी साल में दो ही Exam करवाता है। हमारे पेंडिंग कितने हैं? तीन सेशन, लेकिन यूजीसी कितने Exam करवाता है? दो। अब देखिए मान लीजिए कि इस बार फिर से दिसंबर 2021 का और जून 2022 का Exam मर्ज कर दिया जाए, है ना। उसके बाद ये एक Exam हो जाएगा, उसके बाद दिसंबर 2022 का Exam हो तो इस बार ये सेशन सारे कंप्लीट हो जाएंगे। अगर वो दिसंबर 2021 का भी करे, बाद में ये करे, दिसंबर 2022 का फिर रह जाएगा, फिर वो अगले साल होगा। तो ऐसे करते करते हमारा एक सेशन हमेशा ही पीछे रहेगा। तो अगर मान लीजिए इस बार मर्ज होने के 99% चांस है कि दिसंबर 2021 और जून 2022 का Exam एक बार हो। तो देखिए इसमें एक फ़ायदा भी है, एक नुकसान भी है। फ़ायदा ये है कि आपके दो सेशन एक ही बार में निपट जाएंगे और अगला सेशन जो है वो आपका हो जाएगा, बाकी सेशन जो है वो अपने आप चलने लगेंगे। लेकिन नुकसान क्या है कि हर सेशन में जैसे 6% इसका रिजल्ट, 6% इसका, आपका 12% रिजल्ट आना चाहिए। इस बार भी उसके लिए फाइटिंग चल रही है, जो कि 12% आया नहीं है। तो बनते छः छः बारह हैं, लेकिन आता उसमें कम है। अगर आपका अलग-अलग हो, आपको 6% इसमें मिलेगा, 6% इसमें मिलेगा। लेकिन नुकसान क्या है कि जब आपका दो सेशन मर्ज होते हैं तो आपका रिजल्ट जो है वो बहुत कम रह जाता है, है ना।
सो देखिए, इस बार तीन Exam तो पॉसिबल नहीं है, यूजीसी की पॉलिसी है दो Exam ही करवाता है, लेकिन अगर वो Exam मर्ज करते हैं तो उन्हें 12% रिजल्ट देना ज़रूरी है। अगर मान लीजिए अगर इस बार जो अभी रिज़ल्ट निकला है अगर ये 12 कर देते हैं तो डेफिनेटली 12 ही आएगा अगली बार, लेकिन अगर इस बार 12 रिवाइज रिजल्ट नहीं आया तो अगली बार फिर से आपका वो सेशन कट जाएगा, है ना। तो तीन Exam नहीं हो सकते किसी भी तरह से, दो ही होंगे, मर्ज होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। सो आपका क्या ओपिनियन है, आप अपने ओपिनियन को हमारे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। सो मैं सबको रिप्लाई करूंगा। सो बने रहिए हमारे साथ, ज्वाइन करिए TELEGRAM CHANNEL जो कि फ्री है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए कि ताकि आपको हर अपडेट मिलती रहे। सो टेक केयर, जय हिंद।